जैसे कि आपने कहा कि जो हमारे अरुणाचली निवासी हैं, जो हिंदुस्तान के, भारत के विभिन्न राज्यों एवं विभिन्न सिटीज़ में लॉकडाउन की वजह से स्ट्रैंडेड हो गए थे, तो उनको यानी इच्छा थी कि बड़ी स्वाभाविक इच्छा थी कि they should come back to their own state. तो उसको मद्देनज़र रखते हुए अरुणाचल गवर्नमेंट ने एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑन किया था और उससे जो हमें जानकारी प्राप्त हुई थी कि करीब करीब 2800 ऐसे हमारे निवासी थे जो कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में डिफरेंट सिटीज़ में रुक गए थे और करीब करीब 6000 के करीब ऐसे व्यक्ति थे जो कि पूरे हिंदुस्तान में बाकी सब राज्यों में और सिटीज़ में थे। तो हमारी प्राथमिक जो हमने प्लान किया था कि जो पहले हैं हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के जो बच्चे हैं और जो निवासी अरुणाचल के वहाँ पे स्टैंडर्ड हो गए थे उनको वापस अरुणाचल लाने की। तो इसीलिए अभी तक जो हमारा फोकस रहा था पिछले एक हफ्ते से कि ये जितने भी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स से में जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जो अरुणाचली हैं उनको वापस स्टेट में लाया जाए।
हम्म।
ये कार्य जो भी व्यक्ति इंटरेस्टेड थे वो बाय एंड लार्ज कंप्लीट हो गया है। अब उसमें से मुश्किल से हो सकता है कि दस परसेंट ऐसे व्यक्ति होंगे जो या तो आना नहीं चाहते हैं या उन्होंने शायद अपना प्रोग्राम पोस्टपोन कर दिया है। अब जो नेक्स्ट फेज़ स्टार्ट होगा, जैसे आज चौदह तारीख हो गई है, आने वाले दिनों में अब हम जो बाकी राज्यों में हमारे स्टेट के निवासी फंसे हुए हैं उनको लाने का प्रोग्राम क्या बनाया जा रहा है। और जैसे कि आपको अच्छी तरह से जानकारी है कि अब रेल सेवा भी शुरू हो गई है, तो उन रेल सेवाओं में जो पहली ट्रेन अरुणाचल जो डिब्रूगढ़ पहुंचेगी उसमें भी यानी कि कुछ बच्चे हमारे जो बच्चे और कुछ हमारे निवासी हैं वो भी आ रहे हैं अरुणाचल के। और आने वाले एक हफ्ते में हम उनको स्ट्रीमलाइन प्रोसेस करके, क्योंकि दोनों राज्यों के साथ में तालमेल करके डिसाइड करना होगा कि स्पेशल ट्रेन चलाई जाए। तो जैसे कि स्पेशल ट्रेन चलाने में हमने बहुत सारे सिटीज़ में ऐसी पोजीशन थी कि फुल ट्रेन लोड अवेलेबल नहीं था, तो we tied up with other states in north eastern state के जो ट्रेन चलें उसमें यानी कि हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी यूटिलाइजेशन हो जाए। और नेक्स्ट जो ट्रेन हमने प्लान आउट करी है विद नेबरिंग स्टेट्स के साथ में मिलके, वो यानी नॉर्थ इंडिया से गुवाहाटी लाने की है, जिसमें कि अरुणाचल के निवासी भी होंगे, आसाम के भी हैं, मेघालय के भी हैं, मणिपुर के भी हैं। क्योंकि ये जो स्पेशल ट्रेन चल रही है उसमें करीब करीब ट्वेल्व हंड्रेड के करीब पैसेंजर होने चाहिए। तो मेरा ये मानना है कि अब आने वाले एक वीक में और टेन डेज़ में बाकी राज्यों से भी जो व्यक्ति हमारे वापस आना चाहते हैं वो आ जाएंगे।
हम्म। ओके, ठीक है। तो सर चलिए हम अपने बच्चों को, लोगों को वहाँ से वापस लेकर आए, तो वापस लेकर आने के बाद सबसे पहले तो हम उन्हें क्वारंटीन सेंटर भेजेंगे, लेकिन जो हमारे क्वारंटीन सेंटर्स है उसको लेकर बहुत सारी शिकायतें निकली उसकी व्यवस्था को लेकर, स्वच्छता को लेकर, तो उसे सुधारने के लिए क्या किया गया है अब तक?
आज जैसा कि आपको जानकारी होगी, क्योंकि हमारे अरुणाचल का जो ईस्ट टू वेस्ट स्प्रेड है आसाम के साथ में करीब करीब वो 800 किलोमीटर से लंबा है। तो जो भी व्यक्ति डिफरेंट राज्यों से और different part of the country से आ रहे हैं उनको प्रॉपरली रेगुलेट करा जाए। तो हमने ये प्लान आउट किया था कि जितने भी इस तरह के व्यक्ति हैं वो थर्टीन एंट्री गेट्स हैं, थर्टीन सॉरी, जहाँ से कि वो अरुणाचल में एंटर करेंगे। और जैसा कि आपको अच्छी तरह से इस विषय की भी जानकारी होगी कि हर एक एंट्री गेट्स पर उसके नज़दीक हमने क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ भी बनाई थी, क्योंकि एज़ पर दी हमारा ये मानना है कि जो अरुणाचल आज तक जो ग्रीन है उसको यदि ग्रीन रखना है तो जो भी व्यक्ति अभी अरुणाचल से बाहर आ रहा है उसका हमें एक स्पेशल केयर करनी होगी, क्योंकि हमारा ये मानना है कि अभी तक कोरोना वायरस अरुणाचल में नहीं है और अब जो भी इस तरह की प्रॉब्लम आएगी तो वो उस व्यक्ति के द्वारा आएगी जो बाकी डिफरेंट एरिया से अरुणाचल में आ रहे हैं। तो इसीलिए चौदह दिन का हमने मैंडेटरी क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ मस्ट करी है इंस्टीट्यूशनल, यानी आप घर में क्वारंटाइन नहीं करेंगे, क्वारंटाइन अब हमारी जो सरकार ने बनाई है उसमें ही रखा जाएगा। जहाँ तक आपका एक विषय था कि क्वारंटाइन की फैसिलिटीज़, तो इसमें मेरा ये मानना है कि हमने जितने भी थर्टीन लोकेशंस में एंट्री गेट्स के पास आसपास में जो क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ बनाई हैं उसमें by and large the facilities, यानी कि ये मैं मानता हूँ कि जैसे घर में जो फैसिलिटीज़ होती है उस स्टैंडर्ड की नहीं होगी, लेकिन facilities by and large reasonable है। लेकिन जब स्टार्टिंग में हमने कार्य शुरू किया था, स्पेशली जैसा कि आप बंदरदेवा की बात जिक्र करेंगे, क्योंकि वहाँ लोड ज़्यादा था सिस्टम में, तो टीथिंग प्रॉब्लम शुरू में थी। लेकिन वो हमारे जो मुख्य माननीय मुख्यमंत्री हैं, माननीय मुख्य माननीय मंत्री होम हैं, इन्होंने रेगुलरली उन बंदरदेवा क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ का इंस्पेक्शन किया along with all the senior officers, और जो भी करेक्टिव मेजर्स थे वो लिए गए। और आज ये हालात हैं कि वहाँ पे बंदरदेवा में quarantine facilities definitely reasonably all right है। और जहाँ तक सवाल बाकी राज्य स्टेट के बाकी ज़िलों में है, वहाँ पे quarantine facilities are reasonably very good. We have not heard anything negative और adverse from any other part of the Arunachal Pradesh. और साथ ही साथ हमने क्वारंटाइन पेड क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ का भी अवेलेबिलिटी कराई है।
जी
तो पेड क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ में कि यदि कोई व्यक्ति चाहता है कि वो किसी पेड जगह पे, जनरली वो होटल्स हमने उसके लिए आइडेंटिफाई करें, वो भी उसको यूज़ कर सकते हैं। आज की तारीख में करीब करीब बंदरदेवा से जो लोग एंटर करें वो सत्तर अस्सी लोग ऐसे हैं जो पेड क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ में हैं।
करीब करीब 140 के करीब व्यक्ति ऐसे होंगे जो बंदरदेवा क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ में हैं। तो मेरा ये मानना है कि क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ आज की तारीख में रीज़नेबली ठीक चल रही हैं। अब दूसरा एक विषय है जो हमने अपने एसओपी में रखा है कि अरुणाचल, क्योंकि दो चीज़ें थी, एक तो हम ग्रीन थे और दूसरा जो हमारे नंबर आ रहे हैं वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, रीज़नेबल फिगर है।
जी।
तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने जो R T P C R test होता है, जिससे कि पता चलता है कि व्यक्ति को कोरोना वायरस या कोविड नाइन्टीन है या नहीं है, वो हमने हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं।
हम्म।
तो हंड्रेड परसेंट करने से यह है कि मैं क्वारंटाइन में हूँ तो बहत्तर घंटे के बाद में, यानी मैं जब अरुणाचल में एंटर करता हूँ उसके बहत्तर घंटे के बाद में मेरे से सैंपल लिया जाता है और यदि वो R T P C R test negative है तो फिर उसको क्वारंटाइन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसका मतलब यह है कि उसको एक सेवेंटी टू our वो अरुणाचल में रह चुका है।
हम्म।
यदि मान लीजिएगा कि जब उसने अरुणाचल में एंटर किया उस टाइम यदि उसने वायरस पकड़ा है तो बहत्तर घंटे में जनरली, यानी जनरली तो छत्तीस घंटे में, बट बहत्तर घंटे में हंड्रेड परसेंट उसका इम्पैक्ट बॉडी पे आ जाता है।
हम्म। जी।
तो यदि R T P C R negative है तो इसका मतलब है कि उसको कोई किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उस व्यक्ति को हमने फिर ये कहा है कि आप अपने होम पे घर चले जाएं और घर में केयरफुली क्वारंटाइन रहें।
ओके।
तो इससे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा लोड ऑन क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ वो रिड्यूस हो रहा है।
हम्म हम्म। ओके।
अभी आज की तारीख में हमने करीब करीब क्वारंटाइन की जो टेस्टिंग फैसिलिटीज़ है, आ, करीब एक हफ्ता पहले हम dependent hundred percent government of Assam पे थे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में थे।
हम्म। जी। हम्म।
डिब्रूगढ़ में जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे था और गुवाहाटी में था।
हम्म हम्म।
तो लेकिन अब उसके पश्चात तेजपुर में भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टार्ट कर दिया है। हमने भी अपनी लैब यहाँ पर स्टार्ट नाहरलगुन में कर ली है।
हम्म
उसके अलावा एक ट्रूनेट मशीन आती है, उनके द्वारा भी हम टेस्टिंग कर सकते हैं।
जी।
तो मेरा कहने का मतलब है कि आज हम इस हालात में हैं कि करीब करीब 400 प्लस टेस्ट पर डे कर सकते हैं।
ओके। हम्म। ओके।
तो इससे मेरा मतलब है कि जब ये व्यक्ति पूरे राज्यों से जब आएंगे तो उनकी टेस्टिंग को हम आसानी से मैनेज कर पाएंगे। टेस्टिंग में एक और चीज़ हमने करने जा रहे हैं कि भारत सरकार ने, Indian Council of Medical Research ने पांच सैंपल को पूल करके टेस्टिंग करने की परमिशन दे रखी है। तो वो अब हम शुरू कर रहे हैं। तो उससे एक एडवांटेज होता है कि जैसे मान लीजिएगा कि पहले हमारी कैपेसिटी पचास की है, तब वो two hundred fifty test per day हो जाएगा।
तो इसका मतलब आपके कहने का मतलब यह है कि हमारे अरुणाचल में तो फ़िलहाल दो टेस्टिंग फैसिलिटी सेंटर है, तो जैसे लोग बाहर से आ रहे हैं तो उनका टेस्टिंग नंबर्स भी हमारा बढ़ता जा रहा है दिन ब दिन। तो these two facility centers are more than enough to cope up with the numbers of increasing test that we have to deal with.
आप आ, हमारे अरुणाचल के लिए तीन फैसिलिटीज़ आसाम में हैं जिनको कि हम यूज़ कर सकते हैं।
Okay. हम्म।
इन एडिशन टू दैट हमने दो फैसिलिटीज़ अपने यहाँ डेवलप कर ली है, तो इस तरह से मिला के टोटल पाँच कैपेसिटी हो गई है।
ओके।
और दूसरा एक नई चीज़ भारत सरकार ने कल ही करी है कि पहले पाँच आदमियों के सैंपल को पूल करने का प्रोटोकॉल बनाया था।
हम्म।
अब कल उन्होंने एक प्रोटोकॉल डेवलप करा है जिसमें कि हम 25 सैंपल एक साथ कर सकते हैं। तो यदि डिब्रूगढ़ में यदि ये शुरू हो जाएगा तो इसका मतलब है कि हमारी कैपेसिटी फाइव टाइम बढ़ जाएगी। तो मेरा मानना है कि आने वाले टाइम में टेस्टिंग की जो फैसिलिटीज़ है और जो अराइवल ऑफ हमारे पीपल हैं उसको देखते हुए बहुत ज़्यादा डिले नहीं होना चाहिए।
ओके।
और दूसरा हम ये कर रहे हैं कि जो व्यक्ति हम ला रहे हैं या ट्रेन हम लाएंगे उनको स्टैगर्ड लेकर आएंगे कि मान लीजिए जैसे नॉर्थ इंडिया से ला रहे हैं आज, तो दो दिन का गैप देने के बाद साउथ इंडिया से लाएंगे, जिससे कि उनकी टेस्टिंग जल्दी से जल्दी हो सके।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओके सर, तो फिर अ, हम अ, आपने मेंशन किया कि पेड क्वारंटीन के बारे में, तो बहुत सारे होटल्स हैं उसे पेड क्वारंटीन में कन्वर्ट किया जा रहा है सेंटर्स में, तो वो होटल्स के आसपास रेजिडेंशियल एरिया है हमारा, कोई कोई होटल्स प्राइम लोकेशन में अ, है, तो वहाँ के जो लोग हैं घबराए हुए हैं थोड़ा, तो हमारी जनता को क्या डरने की ज़रूरत है इस चीज़ को लेकर?
आ, जैसा कि आपने कहा कि जो डरने का है वो बेसिकली इंफॉर्मेशन ठीक तरह नहीं मिलने से एक एप्रीहेंशन रहता है, जो एप्रीहेंशन अपनी जगह पे जायज़ है।
हम्म। जी।
लेकिन आज जब मैं आपके साथ ऑल इंडिया रेडियो पे हूँ तो उसके थ्रू यानी कि सभी जितने भी हमारे निवासी और रेजिडेंट्स हैं उनको ये कम्युनिकेट करना चाहते हैं कि जो क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ है उसमें से फ्री मूवमेंट नहीं होगा।
हम्म। ओके।
और दूसरी बात हमें यह भी देखनी होगी कि जो करीब करीब हमने अभी 800 प्लस लोगों के टेस्ट करे हैं जो बाहर से आए हैं, वो सब नेगेटिव हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो क्या है कि जो हमारे निवासी बाकी सब जगह हिंदुस्तान में फंस गए थे तो उन्होंने अपना केयर करा है, ऐसा नहीं है कि वो they were expose to corona.
हम्म।
और बाकी है कि यदि मान लीजिएगा कि आप किसी होटल में हैं तो उनके मूवमेंट रेस्ट्रिक्टेड हैं, वो ना तो बाहर जाएंगे, वहाँ सिक्योरिटी भी रखी जाएगी, वहाँ पे मेडिकल फैसिलिटीज़ भी है कि डॉक्टर्स वगैरह नर्सेज वगैरह जाके दिन में देखें।
जी। हम्म। हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि उनको ये एप्रीहेंशन नहीं होना चाहिए कि उसकी वजह से उनको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म। ओके, तो सर हमारे पास वक्त बहुत कम है, लेकिन जाने से पहले मैं एक सवाल पूछना चाहूँगी। अ, अखबार में आज सुबह मैंने पढ़ा था कि अ, जो सोशल डिस्टेंसिंग जो है बिल्कुल मेंटेन नहीं किया जा रहा हमारे राज्य में। तो जो हमारी जनता है उससे आप क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में?
आ, ये तो आप आप यानी आप भी यकीन सभी यकीन करेंगे कि दुनिया बदल चुकी है।
जी।
दुनिया कोविड से पहले और कोविड के बाद की दुनिया बिल्कुल डिफरेंट हो चुकी है। और जो पुराने तौर तरीके थे अब वो इस नए टाइम पर शायद अब नहीं माननीय माननीय नहीं रहेंगे और चेंज होगा।
हम्म।
तो now we are moving towards the new normal. तो मेरा लोगों से और स्पेशली अरुणाचल के निवासियों से ये आग्रह रहेगा, गुजारिश रहेगी, रिक्वेस्ट रहेगा कि अल्टीमेटली जैसा कि माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि दो गज डिस्टेंसेस का एक मूल मंत्र है कि यदि वायरस को हमको अपने से किसी व्यक्ति के थ्रू अपने पास आने से रोकना है तो हमको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी होगी और ये हमारी डे टू डे लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट बन जाए। और ये भी सत्य है कि हंड्रेड परसेंट लोग मेंटेन नहीं करते, बट ये भी हकीकत है कि आई हैव सीन कि बहुत सारे जागरूक निवासी हैं जो इस चीज़ को मेंटेन कर रहे हैं।
जी।
जैसा कि पिछले दिनों में जब दो चार एटीएम के आसपास देखा, बैंक एटीएम के आसपास में, तो वहाँ सभी व्यक्ति एक सेफ डिस्टेंस मेंटेन करके चल रहे खड़े थे।
हम्म हम्म।
तो यानी सत्य दोनों हैं, बट हमें इस रास्ते पर अभी बहुत आगे जाना है और ये सोशल डिस्टेंसिंग को हमको अपना एक यानी पार्ट ऑफ our life बनाना होगा।